हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है BiharCongress के प्रभारी ShaktiSinghGoyal जी। सर, फिर से एक बार आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी मिली है Congress के ऊपर, कैसे इसका निर्वहन करेंगे आप?
देखिए, आ, कल Congress अध्यक्षा जी ने मुझे बुला के कहा और उन्होंने कहा कि मुझे ही अब ये जिम्मेवारी लेनी है, तो मैं एक Congress का सिपाही हूँ। जो जिम्मेवारी दी है उसको मेरी जो क्षमता है उसके आधार पे उठाने की कोशिश करूँगा। मुझे विश्वास है बिहार के कार्यकर्ताओं पे, नेताओं पे कि पार्टी के लिए सब कंधे से कंधा मिला के अगर मेहनत हम करेंगे तो BiharCongress का गढ़ हुआ करता था। आज भी किसी गांव में चले जाओ, किसी परिवार से मिलो तो वो इंदिरा जी की बात करते हैं, नेहरू जी की बात करते हैं, राजीव जी की बात करते हैं। तो वहाँ Congress है, उसको हम खड़ी करने की कोशिश करें और आने वाले दिनों में बिहार के आवाम के आशीर्वाद से मजबूती से पार्टी खड़ी हो, उसकी कोशिश रहेगी।
महागठबंधन में मुख्यमंत्री कैंडिडेटों को लेकर जोरों से चर्चाएं चल रही है और Tejashwi yadav का नाम उछाला जा रहा है।
देखिए, सबका ही उम्मीद होती है, सब अपनी बात रखते हैं, उसमें कोई चिंता नहीं होती है। BJP अपना और कुछ प्लान कर रही है, जेडीयू अपना कुछ और प्लान कर रही है, सभी पार्टी का अधिकार है, सब अपनी बात करें। Congress पार्टी जो है वो एक जो पार्लियामेंट्री प्रोसीजर और डेमोक्रेसी में जो बात होती है कि अपनी विचारधारा से लड़ो, बहुमत आने के बाद चुने हुए जो भी विधायक होते हैं या पार्लियामेंट में सांसद होते हैं उनका ओपिनियन लेके पार्टी डिसाइड करती है। तो हम अभी इस इस दौड़ में ना इधर ना उधर, वो नहीं, हम हमारी बात और आइडियोलॉजी को लेके बिहार में काम करेंगे।
जेडीयू ने एक नारा दिया है, क्यों करे विचार ठीक है तो है NitishKumar, कैसे देखते हैं आप इसे?
देखिए, NitishKumar जी तो हमारे साथ रहे और महागठबंधन में लड़े तभी तो वो मुख्यमंत्री बने थे। फिर जो विचारधारा का ना ताल है ना मेल है, उस BJP की बैसाखी के सहारे वो अभी आगे बढ़ रहे हैं। अब वो भी BJP इसको कब कहाँ डंप करेगी वो तो आने वाला वक्त दिखाएगा। मुझे इसके ऊपर ज़्यादा नहीं कहना है।
ये थे हमारे साथ BiharCongress प्रभारी ShaktiSinghGoyal जी।